आज मैं आप सबके साथ सेयर करने वाली हूँ मच्वी की बहुत ही देश्टी करी वाली सबजी तो चलिए इसका मसाला लेते हैं सबसे पहले से हाँ पर हमने ठीड़े सारे लेसुन के कलिए और एक हरी मिर्च लिये हैं और हाँ पर देख सकते हैं बड़ी वाली चमच के यह आपके पास है उसे आप यूज कर सकते हैं इसमें छोटी वाली लाइची और जाबित्री जायफर और थोड़ा सा चार से पांच इस तरीके से काली वाली मिर्च भी आट कर दे अब इसका बारिक हमें पेश तयार कर लेना है तो देख सकते हैं एकदम बारिकी पेश तया यह तो इसमें थोड़ा सा पांच दाख्र मसालों को अच्छे से मिफ्स कर लितें सिशनी हें जो सूखे मसाले होते हैं वह अच्छे से फ्रूल जा यह अध्यों कि ऊपर इसे अच्छी तरीकी से लगा देना है। आँटीर के ऊपर यह बहुत अच्छी से कोपिं हो गिया है तुकि रच पो टेते हैं कि अब उसमीं पुनत्र कहांने प्लonn आ लेना है, तो उसमें इपना के चाहि पास मच्रहकात हैं एक बात का खाज ध्यान रखें तेल अच्छी तरीके से गरम हो जाने दिए इसके बाद हमें मचलियों को फ्राइब करना है तो मैं तेल में एक एक करके मचलियों को इस तरीके से एक कर देंगे और गैस का फ्लीन थोड़ा सा हाई कर देंगे एक तरब से मचलिया अच्छे तरीके से फ्राइ हो गये हैं तो दूसरे तरब भी हम इसी तरीके से फ्राइ करेंगे गैस का फ्लेम मीडियम ना करें थोड़ा सा हाई रखें तो देख सकते हैं मचली अच्छे से फ्राय हो गए है तो अब इसे हम निकाल लेते हैं अलग प्लेट में तो इसी तरीके से सारे मचली को फ्राय करना है तो हमने सारे मचली को फ्राय कर लिए है तो थेल बचा हुआ है आधा चम्वच मेथी अट कर देते हैं मेथीलका सब भून गया है जो हमने मसाला बना कर त hospitals अब इसमें एट कर देना है कुराय में यह जो थोड़े बहुत प्राइध करते हुए जल जाते हैं मसालों के साथ यह बहुत अच्छे से अभी नीचे से छोड़ देते हैं तो बस इस तरीके से मसालों को अच्छे तरीके से भूनना है तो देख सकते हैं कराई में यह बहुत ही अच्छे से जो थोड़े बहुत लगे थे अच्छे से छूट गया है तो मचली अच्छे तरीके से फ्राय हो गए है और मसाले के उपर तेला गए है मसाले भी अच्छे तरीके से भुन गए है तो इसमें पानी डाल देते हैं ग्रेवी के लिए इसमें ग्रेवी के लिए छोटवाली ग्लास से तीन ग्लास पानी अटकी है ग्रेवी को लगभग दो तो देख सकते हैं इसमें हम आधा चमच आमचूर पाडर भी आट कर दिये हैं तो बस बहुत अच्छे से पग गया है एक मिनट हो गया है गैस का फ्लेम बंद कर दिये थे और यह देख सकते हैं मचली जो है तरी वाली बनकर रेड़ी हो गया है ग्रेवी वाली तो आप सब को कैसा लगा यह दिया आप सब को वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जाओ करना